हालो साथियों बहुत-बहुत स्वागत है आप सबका PBR study में क्लास का समय साइड में दिख रहा है कौन सी क्लास कब होती है इस समय यूटूब पे चार फ्री क्लास हो रही है आप इने ध्यान से देखिया और अपना काम आगे बढ़ाईए गायल तो यहां हर एक परिंदा है लेकिन जो फिर से उड़ सका वही जिंदा है तो हम लोग भी एक बार फिर से उड़ने की कोशिस करते हैं इक्सरसाइज 13.4 चल रहा था कुश्चन नंबर 3 तक बच्चों ने आप लोगों ने पढ़ लिया था पोर नंबर आज पढ़ेंगे इमांदारी से देखिए हिंदी में दिखरा है इंग्लिस में मैं पढ़ देता हूं इंग्लिस में कुश्चन सुनिए ध्यान से हिंदी में नीचे दिखरा देख लिजिए करा रेडियस आफ इस फेरिकल बैलून इंक्रीज फ्रम सेबन सेंटिमेटर टू 14 सेंटिमेटर एज एर बिइंग पंपड इंटू इट यानि एक गोलाकार गुबारा जिसमें हाव भर करने पर उसकी जो त्रिज्या है वह साथ सेंटिमेटर से बढ़के 14 फेंटिमेटर हो जाती है फाइंड रेडियस आफ सर्फेस एरिया आफ दा बैलूम बैलून इन ता टू केसे दो इस्थितियों में बैलून का क्या करिए आपको प्रिष्टिय छेतर फल ग्याद करना है मतलब पहले साथ सेंटि MYtrent व और जब बढ़के 14 सेंटिमेटर हो गया था था दोनों इस्थितियों में क्या करना है प्रिष्टी चेतरफल ग्याद करना है और उनका रेशियो फाइंड करना है उपाद ग्याद करना है चलिए लिखते हैं लिखिए छोटी त्रिज्या बराबर देखे साथियों पहले गुबारा छोटा था फिर उसमें हवा भरी गई तो वह बड़ा हो गया तो कुछ ऐसे समझ सकते हो जैसे मालो अगर गुबारा गोला था पाहले इतना बड़ा तो इसकी रेडियस कितना थी बड़ятиया और चै और वह बोलता है उसे को सर्फैस्श उनका रेशियों पाइंड करना यह लिखो छोटी त्रिज्या इसको हम इसमाल आर मान लेते हैं लिख लिजिए इसमाल आर इकोल सेवन सेंटीमीटर बड़ी त्रिज्या कि इसको करेप्टल आर मान लीजिए यह 14 सेंटीमीटर है आगे क्या दिया है कि दोनों में रेशियों ग्याद कीजिए है ना इनके प्रिष्टियच रफल में अनुपाद करना है तो acia यह सबको पता है कि फोर पाई आर स्कॉयर होता है तो बड़े वाले तरिज्या लिए हम 4 πाई आर को कैपिटल में रखेंगे इसे आप याद रखना ठीक है और पाई से 4 पाई कैंसिल हो गया आर का स्कॉयर इक्वल कैपिटल आल का स्कॉयर इस आर कमान साथ है इसका मान कितना है बापू 14 है हल तो सभी कर लेंगे 7 x 7 यह 14 x 14 साथ से काट तो दो आएगा यह भी आप काट सकते हो दो आएगा उधर थाइड में फोर हो जायेगा इधर वन ही रहेगा तो वन रेशियो फोर यहनि आपका अंसर कितना आएगा वन रेशियो फोर हो सकता आपकी बुक में अगर बैटा यह फ स्क्रिन साथ ले लेजिए फिर हम नेक्ष्ट कुशन की तरफ आगे बढ़ते हैं बहुत जल्दी करें पाजबा कुशन देखिए यह भी बिल्कुल वैसे है पीतल से बने एक अर्थ गोला कार कटोरे का आंत्रिक ब्यास 10.5 सेंटिमेटर है यह 16 रूपर 30 सेंटिमेटर क्या है बाबु यह एक अर्थ गोले के आकार का कटोरा है इसका आंत्रिक ब्यास यानि यह चीज 10.5 है ठीक है तो पहले आप इसका सी ऐसे निकाल लेना और सी ऐसे निकाल करके 100 सेंटिमेटर स्कॉयर की दर 16 रूपय है उससे गुड़ा करके अपना कर लेना अंसर आ लगाओगे और उसके नीचे 154 रख देना बराबर एक तरफ सूत्र आजाएगा और एक तरफ 154 आजाएगा हल कर लोग आ जाएगा सत्वा कोश्चन मैं करवा दूं चलो सत्वा मैं करवाता हूं तो आप लोग ट्राई करना नहीं आएगा तो मुझे बता देना मैं सब बता दूंग टेंसा नहीं लेना चलो बटाइश को इंगलिस में पढ़ते हैं हिंदी में आप नीचे देखो दिख रहा है एक बार फिर से सुन लीजिए यानि जो चंद्रमा का ब्यास है पृतिभी के ब्यास का लगबग एक चोथा ही है इसमें कुछ दिया तो है नहीं यार लिखो मानेंगे लेट्स लेट्स डाइमेटर आफ अर्थ इस इक्वल वन हिंदी में लिखिए माना प्रित्वी का व्यास बराबर एक देखो बच्चों बिल्कुल सही है न करा वन अपान फोर है अगर हमने अर्थ का वन माना तो मून का वन अपान फोर होगा इसे काम ऐसे भी कर सकते हो इसे ब्यास मान रहे हो ना बाबू तो ब्यास मान रहे हो तो इसे प्रित्वी का है वह से ठीक है सिंपल में लिख दो भी वन ठीक है नो प्राब्लम अभी इसमें आपको एक चेंजिंग करना है वह क्या ब्यास का तो काम लगेगा नहीं हमें रेडियस का काम लगेगा तो यहां से अगर हम रेडियस निकालेंगे आर नीचे लिख लेना मतलब आर्थ तो रेडियस इसकी आधी होती है मतलब वानपांटू हो जाएगी अगर इस ब्यास से आप रेडियस निकालोगे इसका आधा करोगे तो आर यम मतलब मून तो यह वह रपानेट हो जाएगा एक बटा चार का अधा कर लेना एक बटा आठाएगा ठीक है नो डाउट कर दोनों के से में रेशियो फाइंड करिए प्रिष्टिय छेत्रफल में अनुपात कीजिए नीचे फर्मूला लगाओ लिख लो रेशियो इन कर्व सर्फेस एरिया चाहे तो लिख लो ऐसे हिंदी मे यहीं होता है लेकिन अर्थ के लिए आप नीचे लगाओ गे और फोर पाई आर इसक्वाइर यहां नीचे यहां लगाओ गे जिसे दोनों में डिफ्रेंस जनाई पड़े फोर पाई से फोर पाई कैंसील हो गया आर ए कमान रख दो वन अपान टू और यह वन अपान एट इ कि इनको हल करोगे तो बाहर से बाहर का मल्टीपल अंदर से अंदर का होता है क्यों भाई यहीं तो होता बाव कुछ और होता यार क्या होगा देखो तेक बढ़ ट्राइग करो जल्दी करें फास्ट कुष्चन नंबर आठ देखिए आपको याद दिला दूं कि आप पढ़ रहें प्रस्णावली 13.4 कलाफ 9 के अंसीयर्टी मैथ इस्क्रिन पर कुष्चन आपको हिंदी में दिख रहा मैं इंगलिस में पढ़ देता हूं सुन लीजिए है आहेमी स्फेरीकल बाउल है मिश्फेरीकल मतलब अर्थ गोले के आकार का कटोरा थीक है अहेमी स्फेरीकल बाउल जैसे वहां बना है इज मेड आफ इस्टील 0.25 थिंक थिंक मतलब मोटाई का ठीक है दा इनर रेडियस आप दा बाउल इज 5 सेंटिमेटर फाइंड दा आउटर कव सर्फेस एरिया आप दा बाउल यानि एक कटोरा है जो 0.5 सेंटिमेटर मोटी स्टील से बना हुआ है ठीक है भाईया बाबू कितने का बना है 0.25 का बना है सायद इसमें कुश्चन में ओनली 5 टाइप है यह कुश्चन में थोड़ा गलत लिखा गया है आप यह समझ लो कि कटोरी की जो थिन है वह 0.25 है नाड फॉइब तो कहने का यह मतलब है जैसे कोई कटो रहा है कोई बतन है तो उसकी अपनी एक मुटाई होगा यह आप जानते हो कि नहीं कोई मुटाई होती है बही कहते है ना बरतन मुटा है पतलारुक जो में लाके दिखा देता तो यह चीज जो है यह दिख रहा है यह क्या मोटाई यह क्या मोटा बना हुआ है वास्तों में जितना उपर दिख रहा इतना मोटा नहीं यही चीज है जो मैं घेरा हूं जो आपका गोला दिख रहा है तो यह क्या इतना मोटा है और इसका अंदर का रेडियस है वह पांच सेंटीमीटर है जैसे अभी मैं आपको दिखाया यानि यह क्या है बाबु यह यह आपका फाइब सेंटीमीटर है तो क्या पूछ रहा है करे कटोरे का बाखर क्रिश्टिय चन्य इतना बड़ा कटोरा चैजा berries कितना है लिखें लो लिखो इंभाये का रेडियस गिशाइक नहीं गाउठान कि बकाटल कि देखो सी बात है कटोरे की एक मोटाई है कटोरे कि अंदर अंदर तिरिज्या पांच सेंटिमीटर है तो बाहरी तिरिज्या कितना हो जाएगी बाबू 5 प्लस 0.25 इक्वल आपका दोनों जूड जाएगा तो 5 दस हमलों दो 5 सेंटिमीटर हो जाएगा याद रखना मैंने जो लिखने माली बात बोला उसे लिख लेना मैं आगे क्या करोगे लिखो cma सिएश कर हमीं मैं मुले लिखेंगे टेरे का बाहरी वक्र परिष्ट्य के द्रफाल बराबर रिखी से एर लिखना कितना होगा आब बच्पन से पड़ते हैं सघ्रटीक चेर किसिज घलता रहे किस्ट म Have a अग को सब्सांड कि बबये अब अध्यों कि अब इसमें क्या करोंगे और दो गुरत एक्मान एक वाईष वाइस बॉक्टा 5.25 into 5.25 इनको काट दीजिए साथ से आप काटोगे साथ सता उन्चास और साथ पाचे पाइंटीस पचात्तर आएगा ना लेकिन दो अंक पर दस हमलों लगा था इफ लिए हाँ पॉइंट लग जाएगा 0.75 इन सब का मल्टीपल कर लो यह 44 आजाएगा 44 इन्टू 0.75 into 5.25 आएगा सब का मल्टीपल कर लो बाबू आपका 173.25 संथिंग आएगा 173.25 सेंटीमेटर का स्कॉयर यह हम लोगों ने एरिया फाइंड किया अगर वैलूम फाइंड करते तो यह क्यूब में आता याद रखना इसे को कोई डाउट no doubt question number आपका कहां तक हो ग पोर का नाइन नंबर देखो जल्दी इसका इसक्रीन साथ लोग फट से जल्दी से फट आप चलो मेरी फोटो लेलो एक अच्छी सी अ बढ़ियां दिख रहा है एक बहुत ही अति महत्वपुर्ण सुचना अगर आप 910 में हैं बोर्ड पर इच्छारती हैं तो बच्चों आने वाली 25 जून 2022 से अगर यह अभी नहीं बीता है हो जकता आप इस वीडियो को बाद में देख रहे हो तो टाइम बीत गया होगा तो PBR study 3.0 चनल पर यह क्लास से उस पर ट्रंसफर हो रही है याद रखिएगा आज ही जाके सब्सक्राइब कर लिजिए डिस्क्रेप्शन में लिंक मिल जाएगी या फिर आप देखिए भाई नाइन नंबर ले आओ यह आ गया कर रहा है सनलगन चित्र में एक लंबिर्तिय बेलन सिर्ज्या आर वाले एक गोले को पुड़ता घेरे हुए है तो ग्याद कीजिए तीन चीजें ग्याद करनी है मैं इसको इंगलिस में पढ़के सुना देता हूं पहले मै समझेरो ना यह रसगुला लाके डालने इतना बड़ा वाला पूरा डिब्बा भर जाए मुह में पानी आने लगा कलास पीछे जा रही है रसगुला रहने दो मिठा हो जाएगा गेंद मान लो तो पूरा भर जाएगा न तो ऐसी तिती में बोल रहा है कि गोले का सिलेंडर जेश्ट इन क्लोजड आइस फेयर आफ रेडियस और फाइंड नमबर फर्स वाला देखिए असर्फेस एरिया आफ इस फेयर इकन अ कर्ड शर्फेस एरिया आफ सेलेंडर अंधर्ड रेशियो आफ एरिया अप्टैंड इन फर्स और सिकेंड पूरा फिर से सुन नमबर फॉस्ट रेडियस सट उसरी सर्फेस एरिया आफ इस पैर एंड सिकेंड गाल शर्फेस एरिया ओफ सेलेंडर अंधर्ड रैस्यो आफ एरिया अप्टैंड इन फार्स टैंड शिकेंड वोगका मेरा प्रॉननशेस एसन थोड़ा गलबडो लेकिन आप समझ गया होग दो चलिए बनाईए एक थी चुप़े से फिगर आपके सामने बन चुका है समझ यह इस तरह से कुछ है साथी मेरे कह रहा है कि इसकी जो रेडियस है यह क्या आर है यह इधर भी आर है इसकी है और यह होती है सिंपल सी बात है हम क्या कह सकते यह आपर हमें यहां पर यह कह सकते हैं कि जो यह वो टू आर के succeed यहाइज इसे की बराबर यह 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 इसatisf लील यह और चारू तलफ होगी क्योंकि रेडिये साइं स eldall पार के बराबर है सिंपल है इसमें कोई कुश्चन मार्क होई नहीं सकता है कि आए कुश्चन पर आते हैं गोले का प्रिष्टिय छेतरफल ग्याद कीजिए फ़स्ट पार लिख लो लिखो सर्फेस एरिया आफ इस फेयर लिख लिजी मैं लिखूंगा नहीं सर्फेस एरिया प्रिष्टिय चेतरफल बराबर नहीं होच इसमें कुछ निकर लिखो हूझा Mitt लिखूंगग लिखो करफ सर्फसे एरिया सिलिंडर लिए प्रिष्ठिय क्षेत्रफल असलिको पेलन का प्रिष्ठिय चेत्रफल बराबर लेश्टियर जात बराबर Turk पता है कि बेलन का प्रिष्ठिय चेत्रफल 2毎-4 होता है तो मान रख दो 2毎-3 हुं क्या-क्या रखोगे भई एक मन Bubble यार खजला का यह रखो फटते इसमें कुछ दिया है क्या आर कमान यह कमान दिया न क्यों भाई कुछ नहीं दिया जो भी दिया आपके सामने है थोड़ा सा दिया है टू पाई ऐसे रहने दो आर को भी ऐसे रहने दो और यह की जगा पर टू आर रख लो क्योंकि यह रहा है यह हो जाया है आपका पोर पाई आर स्कौयर क्यों कियों हाई थारफ थार्ड वाल देख लो थार्ड वाला क्या रहा है कर रहा था कि उपर जो दोनों आपको मिले हैं एरिया उनका रेशियो फाइंड कीजिए तो लिख लो इसको भी चाहिए तो रेशियो या अनुपात बराबर यह फॉर पाई आर इसक्वार फॉर पाई आर इसक्वार यह सब कैंसिल हो जायागा वन अपान वन फाइनल में वन रेशियो वन हम कह सकते हैं हो गया दन तो इस तरह से प्यारे बच्चों कि पूरा चैप्टर खतम समझे रहो एकसर साइट थार्टीन पॉइंट फॉर इंड हो गया खुशी की बात है कि कम से कम यह इंड तो हुआ है मजा आया कि नहीं हम दाइंड हो गया अगली क्लास में पढ़ेंगे एकसर साइट थार्टीन पॉइंट फाइब पढ़ेंगे ना ओके तब तक एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देख लिजे स्क्रीन पर बहुत जल्दी देखाओ भाई फटा पर टाइम नहीं है जल्दी करो भाई या चल्दी यह क्लास का टाइम है कौन सी क्लास कब चलती है इसको देख लीजिए मेरी सकल मत देखिए जिन लोग का उधर छूट रहा था वो भी देख लें उधर साइड में ठीक है देख लिए अगला देखो ए रुग जा 25 तारीक से चेंजिंग हो रही है अगर आप इस वीडियो को 25 के पहले देख रहे हैं तो देख लीजिए यह है आपकी क्लास है पीवियर स्टेडी चैनल नंबर 3 पर जा रही है ठीक है तो वहीं पर मिलेंगी मिलते हैं फिर अगली क्लास में अगर आपने हमें यूटूब प तो धन्यवाद क्लास को सेयर करके जाईएगा लाइक चुरूर करें